कुछ ऐसी घटनाएं जो इस संसार में लगातार घटती रहती हैं, लेकिन उन पर विश्वास कर पाना मुश्किल होता है। और ऐसी ही एक घटना फिर एक बार घटी है जिस पर विश्वास करना मुश्किल है। और ऐसी कई घटनाओं के बारे में मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। कुछ ऐसी कहानियाँ हैं जो हमने आपको बताई हैं, लेकिन जिस पर विश्वास करना तो मुश्किल था, लेकिन फिर भी उस पर विश्वास किया जाना था क्योंकि वो हकीकत थी और वो सच भी था। और ऐसे ही एक अजीबो-गजीब घटना को लेकर मैं एक बार फिर से हाजिर हूँ। मैं हूँ आरती और आप देख रहे हैं S M Z news India. तो आज मैं आपसे एक ऐसी घटना के बारे में बात करूंगी जिस पर वाकई विश्वास कर पाना तो मुश्किल है, वो भी इन नवरात्र के दिनों में जो चमत्कार हुआ है बेहद चमत्कारी कहने वाली ही बात है। और लोगों के द्वारा इस चमत्कार को मां दुर्गा का आशीर्वाद भी कहा जा रहा है। तो आइए आपको विस्तार से बताते हैं कि आखिर कहां पर और ये कैसा चमत्कार हुआ है जिस पर विश्वास करना बहुत ही मुश्किल है और मां दुर्गा का आशीर्वाद भी कहा जा रहा है। ऐसा ही एक अजीबोगजीब घटना या कहीं मामला जो उड़ीसा से सामने आ रहा है, जहां एक गाय ने दो सिर और तीन आंख वाले एक बछड़े को जन्म दिया। इस बछड़े को देखने के बाद लोग काफी हैरान हैं और इस बछड़े को मां दुर्गा का आशीर्वाद भी बता रहे हैं। आपको बता दें, आपको जानकर हैरानी होगी कि लोगों ने इस बछड़े की पूजा करनी भी शुरू कर दी है। इसके साथ ही बछड़े की वीडियो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल भी हो रहा है। जानकारी के मुताबिक आपको बता दें कि उड़ीसा के नबरंगपुर में किसान धनीराम के यहाँ एक गाय ने बहुत ही अजीबोगजीब बछड़े को जन्म दिया, जिसके दो सिर हैं और तीन आंख हैं। जब लोगों ने इस बछड़े को देखा तो वो बहुत हैरान रह गए और ये बात पूरे इलाके में आग की तरह फैल गई और ये खबर बनकर पूरे सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो गई है। लोग बछड़े को देखने के लिए दूर दूर से आने लग गए हैं। बताया ये भी जा रहा है कि बछड़े को आज भी अभी दूध पीने में बहुत परेशानी हो रही है, इसलिए उसको बाहर से भी दूध मंगाकर पिलाया जा रहा है। अब लोग इस बछड़े को मां दुर्गा का अवतार मान रहे हैं और लगातार उसकी पूजा करनी शुरू कर दी है। तो ये थी अजीबोगजीब घटना जिस पर यकीन कर पाना तो बहुत ही मुश्किल है, लेकिन कहीं ना कहीं ये हकीकत भी है। आप देख रहे हैं S M Z news India.